हेलो दोस्तों, sanat Thakur. दोस्तों सबसे ज़्यादा आज तक का जो पूछा हुआ क्वेश्चन है वो है कि सर लीड कहाँ से पाएँ, बाहर कहाँ से ढूंढें, हमें कैसे पता लगे कि इसको घर ज़मीन जायदाद लेनी है। ये ये क्वेश्चन सबसे बड़ा है। और मैं भी ये मानता हूँ कि लीड ही सब कुछ है। ऑक्सीजन जैसे इंपॉर्टेंट होता है ज़िंदगी के लिए, real estate business के लिए आपको लीड उतनी ही इंपॉर्टेंट है। अगर ऑक्सीजन नहीं आएगी तो हम गए। तो अब लीड आए तो कैसे? अब लीड आने के बहुत तरीके हैं, जैसे ऑनलाइन पोर्टल है तो उसके बारे में तो मैंने बता दिया है पहले, आप जानते होंगे कि आप जितने भी हैं, चाहे 99 एकड़, मैजिक, हाउसिंग, कॉमन फ्लोर, you know, फिर फिर उसके बाद और बहुत सारे आएंगे मेरे ख्याल से, क्विकर भी है, ओलेक्स भी है, सुलेखा भी है, बहुत बहुत ऐसे बनते मकान हैं और क्या क्या पता नहीं, बहुत सारी ऐसी साइट हैं जिनके आप पेड पैकेज ले सकते हो। अलग अलग सिटी में अलग अलग हैं, दबा के नेगोशिएट भी होते हैं, तीन महीने छः महीने एक महीने अलग अलग प्लान होते हैं, प्रीमियम प्लेटिनम लिस्टिंग, ये बैनर ऐसे फलाना ढिमका, आप बुलाओ बात करो और वो ले सकते हो। मुझे अभी तक सबसे ज़्यादा फ़ायदा किससे हुआ तो 99 एकड़ पहले नंबर पे आता है, मैजिक ब्रिक दूसरे नंबर पे आता है, जो है वो ये बात है। उसके बाद हाउसिंग, मतलब ये तीन पैकेज मैंने कभी बंद नहीं किए, हमेशा कंटिन्यू रखता हूँ ये, मतलब और पैसा वसूल है। जो डालोगे दस हज़ार डाला, बीस हज़ार डाला तो आप एक लाख तक into into ten into five ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हो, इतना रिटर्न देते हैं। थोड़े अभी महंगे होते जा रहे हैं बट वर्थ है। ऐसा कभी नहीं गया कि भाई बीस हज़ार डाला और एक भी कुछ नहीं हुआ। जो कैंपेन वगैरह मैंने रन किए, you know, जो डिजिटल को दिया, कभी वो मतलब लग भी गया नहीं लगा तो उसका फिफ्टी फिफ्टी रहता है रिजल्ट, you know. जैसे मैं इसका बोल रहा था इंटू टेन, मेरे को लगता है वहाँ पे आप तीस हज़ार डालो तो एक लाख एक्सपेक्ट करो। तो ऐसे मैंने ट्राई किया एक बार तीस चालीस हज़ार डाले तो एक शॉट हो गया, तो मेरे को बड़ा कॉन्फिडेंस आ गया और उसमें दो तीन लाख कमा लिए। तीन परसेंट पे था, एक करोड़ की प्रॉपर्टी थी, मेरे को आया ज़रूर, मैं पचास साठ हज़ार डाला। मैंने कहा यार बड़े प्रोजेक्ट में जाते हैं, एक लोडा का प्रोजेक्ट था, वहाँ पे मैं एकदम जीरो हो गया। तो तो भाई अलग ही है उसमें, मतलब जीरो होना अलग बात है, मैं विजिट भी उतनी नहीं करा पाया, मतलब लीड ही उतनी नहीं मिली और तीन चार दिन में भाई ने ख़त्म, बोला कि यार आपका तो ख़त्म हो गया पैसा। मैं बोला ये क्या मजाक है यार, लीड गिन के मतलब हज़ार रुपए की लीड है क्या, हज़ार नहीं यार कितने की होगी, मतलब दिया तो को पहले देखा है किसी का कुछ कुछ बलतस था वो तो, तो मेरा एकदम मूड ही ऑफ हो गया। फिर एक बार और ट्राई किया खुद होके कि यार अपन अपना पैसा डालेंगे अपने अकाउंट में रन करेंगे, मेरे ख्याल से लीड वूड आई पर कुछ कन्वर्जन में देखा भी नहीं, ट्रैक नहीं किया। तो ओवरऑल मेरा ऐसा एक्सपीरियंस रहा। बट बहुत लोग हैं करते हैं, हो जाता है, तो मैं बोलूँगा एकदम बुरा नहीं है, हर चीज़ ट्राई कर लो। आपके एरिया में आपकी साइज की प्रॉपर्टी, बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, जो चल गया उसके साथ दौड़ो, You know जो बैठा हुआ है उसके साथ बैठो, ऐसा करने का, जो नहीं चलता छोड़ देने का, पर ट्राई कर लो एक आपके एरिया में क्या है। हाँ पर जहाँ पैसा डालोगे रिजल्ट है भाई। और ज़्यादातर मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे वैसे ही लोगों से मत कैंपेन वगैरह, जिसको देखो वही क्लेम करता है हम तो ये कर देंगे, हम आपको इतना जेन्युइन लीड दे देंगे, इतने में ऐसा कर देंगे, बट ये सब झूठ है भाई। इतना कोई बोल ही नहीं सकता। अगर वो बोल सकता है मेरे को कॉल करे, मैं तैयार हूँ उससे लेने के लिए कि अगर आपने मेरे में पचास हज़ार एक लाख का इन्वेस्ट किया, मैं तीन गुना इन्वेस्टमेंट मतलब रिटर्न का भी गारंटी देगी, इतना तो आपको क्लोजिंग होना चाहिए। अब क्या होता है, नहीं होता ना, बोलेंगे ये तो डिपेंड करता है आपने कॉलिंग कैसे की, हाँ बंदे के ऊपर भी है टाइम, ये वो, फिर ऐसा नहीं चाहिए। मैं पैसा दे रहा हूँ, मेरे को पैसे की गारंटी और आप आपका काम का दो, ठेका दो कि भाई मैं इतना तो गारंटी देता हूँ, इतने क्लोज होंगे। या मैं कई बार बोलता हूँ मेरे को टेस्टिमनी तो दो, आप इतना बोल रहे हो, चार पांच लोगों के नाम दो, पांच नंबर के, पांच लोगों के नंबर दो जिसको आपने सर्विस दी और वो बोल रहा है, कभी हुआ कभी नहीं हुआ, ऐसे ही रहता है। तो भाई उनका वैसा है, बट फिर भी लोग बोलते हैं जो गूगल एडवर्ड है या माइक्रोसाइट है वो तो और कॉस्टली पड़ती है, पर क्लिक के इनके चार्जेस रहते हैं। अब ज़्यादा तो मुझे नहीं पता, बट मेरा कुल मिला के मुझे लगता है वही दो तीन साइट जो हैं मुझे हमेशा अच्छा रिटर्न देती हैं, उन्हीं पे मैं ट्रस्ट करता हूँ। और वो बहुत पुराने प्लेयर हैं और you know नाम है। इनफैक्ट आपको जानना है आपके एरिया में कौन सा ज़्यादा बेस्ट रहेगा ना, आप अपने एरिया का नाम डालो और कौन से पहले पेज पे साइट आ जाती हैं, बस वो सारी साइट आपके काम की हैं। आप अपने घर के बारे में डालो। अगर सपोज़ मैं इंदौर में हूँ और टू बी एच के इंदौर या you know house for sale Indore डालो, और जो साइट आती है इसका मतलब वो साइट वहाँ पे जा रही है, या वो बजट डाल दो। ये सबसे बेस्ट तरीका है, खुद ही चेक कर लो ना। तो ये लीड लाने के तरीके हैं। डिजिटल मार्केटिंग वाला, अगर आपकी टीम बड़ी है आप खुद इन हाउस रखो भाई, नहीं तो लोग ऐसा चार्ज करते हैं कई बड़ी बड़ी कंपनियां कि हम मंथली फिक्स बीस हज़ार अपने चार्जेस लेंगे, आप चाहे जितने ऐड कैंपेन रन करो, जो आप बोलोगे उस हिसाब से करेंगे, जब रोकना है रोक देंगे, ऐसे भी आते हैं ऑप्शंस। और मैं ज़्यादा कहूँगा आपको बड़ी ब्रांड के साथ जाओ, बड़ी कंपनियों के साथ जाओ। कैसे मालूम पड़ेगा, उनके रिव्यू देखो, उनकी वेबसाइट देखो कि क्या है, थोड़ा हिला डुला के देखो। जो ऐसे ही कोई भी आ जाता है उसको मत, you know पैसा ख़राब होगा आपका अननेसेसरी, और उसको कोई पड़ी नहीं है। पर बड़ी कंपनी है वो उतना परफॉर्मेंस देगी आपको, थोड़ा हो सकता है दो पैसे दे, लेकिन उनको अपना रेपुटेशन भी रखना है, तो वो तरीका है। अब आते हैं ये सारे तरीके लगभग 80% लोग जानते हैं या कभी ना कभी इस्तेमाल करते रहते हैं। बट सबसे बेस्ट तरीका मैं आपको आप बताता हूं, वो होता है कि आप जिससे भी मिलो, खुद मतलब आप अपनी मार्केटिंग करो। समझो मैं अभी मेरे सामने मेरे जो कैमरे वाले हैं उनको यू नो कैमरा मैन है उनको मैं बोलूँगा कि भाई देखो मैं real estate का काम करता हूँ, कोई भी आपके जान पहचान में रहे और अगर आप रेफरेंस देते हो किसी को रेंट या ख़रीदना है या बेचना है तो आपको दस टक्का पैसा दूंगा। हर आदमी जो भी काम कर रहा है ऊपर से उसको एक्स्ट्रा इनकम कमानी है। दुनिया में किसको भी जाओ, जब मैं जॉब करता था या यू नो कहीं भी था, मान लो आर्मी में था, पर कोई बोलेगा यार कोई दोस्त है तुम्हारा तो बता देना, और वो बेच के अगर दस हज़ार मिल जाता तो मेरे तो मज़े यार, ऊपर का खर्चा आ गया, अपना चाय पानी का निकल गया खर्चा महीने का। हेलो, हर कोई को अच्छा लगता है एक्स्ट्रा कॉम्प्लीमेंट्री या ऐसी चीज़ें ना। तो ये ये चीज़ करने का हर आदमी का सर्कल होता है दो सौ से ढाई सौ लोग। कोई किसी को भी ऐसा नहीं सोचने का ये काम का नहीं हो सकता। आपने एक प्यून को बोला और वो प्यून बहुत भारी बिग शॉट के पास जाता था, कलेक्टर के पास जाता था या जो भी है गवर्नमेंट ऑफिसर था, प्राइवेट में था, उधर उसको पता था कि मेरा बॉस कभी तो भी बात करते रहता है, उसको बोला सर ये कार्ड है, ये ना बहुत अच्छा काम करते हैं, और उसने बड़ा आपको रेफरेंस दे दिया, आपने बहुत बड़ा डील ठोक दी। हेलो, क्योंकि वो लोग तो आएंगे नहीं चेक करने भाई पंद्रह करोड़ का घर कहाँ पर है। हेलो, तो ये ऐसे कहाँ से लिंक मिले? तो सबको बताते जाने का मैं real estate में हूँ और सबको ये एक बोलने का एक प्लान है। अगर आपके पास दो मिनट है ना, आप अपना जो भी कर रहे हो उसके साथ साथ एक्स्ट्रा इनकम कैसे जनरेट कर सकते हो, दो पैसे कैसे कमा सकते हो, कोई भी नॉलेज में आए, अगर दो तीन महीने में भी एक भी रेफरेंस वो आपको दे रहा है तो आपके पास लीड की कमी नहीं रहेगी। और डेली पांच आदमी को इतना बोलने का, अपने बाजू वाला है जहाँ चाय पीने जाते हो, अभी जहाँ हमारे यहाँ ये सब बाजू में सिम्बायोसिस के तीन चार कॉलेज है, वहाँ के पान के टपरी वाले के पास इतने रेफरेंस है पूछो मत, सब स्टूडेंट वगैरह इकट्ठा रहते हैं, गैंग रहती, बीस पच्चीस लोग खड़े रहते हैं। वहाँ अगर उसने कुछ मालूम किया तो रेंटल business मैं संभाल नहीं पाऊंगा। ये बड़ा काम कर जाते हैं, हमेशा याद रखना। तो ऐसे सबके पास जाने का अभी मैं मतलब कैसे, वो मार्केटिंग का मज़ा अलग है, ये सब तो करेंगे करेंगे, बट कैसा पैसा देके और इन पर डिपेंडेंसी बढ़ाओगे तो पूरी ज़िंदगी नहीं करोगे। कितना जल्दी हो सकता है कि आप उन अपना लीड जनरेट करने लग जाएं, कहीं पे बिना पैसा खर्च करे, खुद ही जीते जागते शोरूम है, जिससे भी मिले अपना कार्ड रेडी रखें, ये है भाई साहब आपको लेना है तो अच्छी बात, नहीं तो अगर आपके नॉलेज में कोई कोई मना करेगा यार ये सब में मेरे को इंटरेस्ट नहीं है, हाँ पर कोई आए तो दे देंगे रेफरेंस। अभी मैं आपको बताऊं नाइन्टी परसेंट लोगों ने मुझे हाँ बोला है, ठीक है। किसी ने दस में बोला, बोलेगा दस परसेंट तो बहुत कम है, बोलेगा बीस परसेंट ले ले, क्या फ़र्क पड़ता है। महीने में एक या दो डील आज भी मैं ये तरीके से कर रहा हूँ, जो कि कितना फ़ायदे का सौदा है। और जिसको एक बार आपने दस बीस टक्के दे दिए ना बॉस, वो हमेशा पार्ट टाइम real estate का काम करता रहेगा आपके साथ। हाँ, पर जिसको प्रॉमिस किया था उसको धोखा मत दो, पैसे आए तो उसको पैसा दो एक बार।
ट्रस्ट होना चाहिए, तभी वो जाके आपके लिए काम करेगा। तो ये तरीका लीड जनरेशन का सबसे परफेक्ट है। मैं आपको अब मेरी पर्सनल बताता हूँ, ये तरीके से ही मैंने आगे गया। मैंने एक रुपये बिना लगाए real estate का काम चालू किया था। हेलो, तो क्या करता था मैं, जिस सोसाइटी में जा, जो नो, जा, जाता था ना, तो वहाँ भले वो वॉचमैन है तो उसको विजिटिंग कार्ड दिया, ऐसे भी घूमता था इधर उधर, कोई भी दिखा जेब में हाथ डालता था, कोई दिख जाता था, समझो गार्डनर है, आया अरे ले पचास रख, क्योंकि वो नई सेट हो रही थी, वो कोई क्लीनिंग करने जाएगा, कोई किसी का काम रहेगा, खाली इतना काम है भैया, कुछ लगे तो पूछना अपने मालिक को, घर तो नहीं देना, और खुश रहे। मेरा एक, मैं खाली ऐसे 200-500 भी अगर बांट दिए ना तो 10 लोग, 2-3 महीने मैंने ऐसा काम किया। अब मेरे साथ एक बंदा था, वो आपको बताएगा कि कैसे मैंने किया था। तो उसके बाद मुझे कभी जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी वहाँ पे। मैं कहीं घूम रहा था बाहर हिमाचल में, क्लाइंट आ गया, डायरेक्ट बोल रहा हूँ जाके वो गेट पे खड़ा रहना, वो सिक्योरिटी वाले का नाम पूछना, उसके सुपरवाइजर भी अपना लिए, उसके पूरे लोगों को अपने लिए काम पे लगाया। सैलरी वहाँ लेते थे, काम मेरे लिए होता था। और इतना खुशी खुशी ना कि दिन भर ढूंढते रहेंगे कि एक आधा फ्लैट सनत को बताऊं, हजार दो हजार मिल जाएगा। लग गई है, 10 लोग हैं जो इतनी बड़ी सोसाइटी थी बहुत फेमस, और 8-10 लोग खाली मेरे आदमी। मैं कोई विजिट पे नहीं जाता था। 9 बजे भी रात में चाहिए बस फोन करेंगे, उधर वो बंदा है वो खोल के दिखाएगा। हेलो, बहुत भारी आपको तरीका बता दिया, ये तरीका का कोई तोड़ नहीं है बॉस। बाकी चीज़ें तो ठीक है, बट ये तरीका एकदम ब्रह्मास्त्र है। अब बेसिक समझ जाओ, जिसको भी जाओ बताओ, सबको ये ऑफर करो कि रेफरेंस दोगे तो आपको पैसा मिलेगा। हमारे कंपनी का एक प्लान है, हम we are expanding our business and looking for you know someone who can refer us, then हम आपको इतना दे देंगे, ऐसा थोड़ा सा बता दो। वो 5 को बोलोगे, 2 नहीं बोलेंगे, 3 आएंगे, आपकी बढ़ रही है ना, नेटवर्क बढ़ रहा है ना आपका। पेंटर को कांटेक्ट करो, इंटीरियर वाले को कांटेक्ट करो, उसको कार लेने गए तो उधर दे दो कार्ड की, यहाँ पे यार तुम लोग को प्रॉपर्टी वगैरह लगती रहेगी, ये देख लो। हेलो, इतनी आसपास में कंपनी है, जाके उनके एचआर को मिल के आओ, अपना प्रपोजल दे दो, आओ आपके यहाँ कोई नया ट्रांसफर होके आता है, उसको कोई भी हेल्प लगती है, बस हमारा नंबर दे दो और हम आपको डिस्काउंटेड रेट में करेंगे, फ्री में रजिस्ट्रेशन करके देंगे, आपके लिए एक डिफरेंट स्पेशल सर्विस देंगे, पिक एंड ड्रॉप रखेंगे, कुछ भी थोड़ा सा ऐसा करने का। मार्केटिंग मतलब क्या है, लोगों से हटके आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा क्रिएटिव, इससे बढ़िया बाकी कुछ नहीं है। तो मेरे ख्याल से आज मैंने सब कुछ बता दिया। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, और अगर किसी टॉपिक पे कुछ जानना है तो कमेंट करो। किसी भाई ने ये कमेंट किया तो मैंने वीडियो बनाया। मेरा वीडियो जो भी बनता है आप लोगों के कमेंट के ऊपर बनता है। अब आप डिसाइड करो कि क्या आप मुझसे सुनना चाहते हो। With this I have done, thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।